होट स्पोर्ट को इंगित करके पहले से भी जादा, बहुत जादा सतकता बरतनी ही होगी जिन स्थानों के होट स्पोर्ट में बदलने की आशंका है, उस पर भी हमें कड़ी नजर रखनी होगी, कठोर कदम उठाने होंगे नए होट स्पोर्ट का बनना हमारे परिश्रम और हमारी तपस्या को और चुनोती देगा नए संकट पैदा करेगा इसलिए अगले एक सप्ता हमें कोरोना के खिलाप लड़ाई में कठोरता और जादा बढ़ाई जाएगी बीस एप्रिल तक हर कस्बे, हर थाने, हर जिले, हर राज को बड़ी बारी किसे परखा जाएगा बहां लोकडाउन का कितना पालन हो रहा है उस खेत्र ने करोना से खुद को कितना बचाया है इसका मुल्यांकर लगातार किया जाएगा जो खेत्र इस अगनी परिशा में सफल होंगे जो अपने हाँ होट स्पोर्ट नहीं बढ़ने देंगे और जिनके होट स्पोर्ट में बदलने की आशंका भी कम होगी वहाँ पर बीस अपरिल से कुछ जरूरी गतिविद्यों की अनुमती छुडचाट दी जा सकती है लेकिन याद रखे ये अनुमती सवशर्ट होगी बाहार निकलने के नियम बहुत सक्त होंगे लॉकडाउन के नियम अगर तूरते हैं और करोना का पैर हमारे इलागे में पढ़ता है तो सारी अनुमती तुरंत वापिस ले ली जाएगी और इसलिए न खुद कोई लापरवाही करनी है और नहीं किसी और को लापरवाही करने देना है मेरे देश्वास्यों कल इस बारे में सरकार की तरफ से एक विस्तरुत गाइडलाइन जारी की जाएगी झाली तो सरकार की लापिस लेजस्वास्यों